Title:विश्वास की महत्व गुलाबी और सफेद बैल। एक समय की बात है, एक छोटे से गाँव में गुलाबी नामक छोटी बैल रहती थी। गुलाबी बैल बहुत ही समझदार और साहसी थी। वह अपने माता-पिता के साथ गाँव के बड़े बगीचे में बड़ी खुशियों से खेलती थी। उसके पास एक प्यारा सा सफेद बैल भी था। गुलाबी बैल के साथ उसकी अच्छी दोस्ती थी। वे दोनों हमेशा साथ में घूमते और खेलते थे। एक दिन गुलाबी बैल के माता-पिता ने उसे वन में घास चराने के लिए ले जाने का फैसला किया। उसे बहुत खुशी हुई क्योंकि यह उसके लिए नए अनुभव का मौका था। वह अपने पिता के साथ वन की ओर निकली। वन में पहुंचकर गुलाबी बैल ने अपने पिता से कहा, पिताजी, मैं वन में खुले आसमान के नीचे आनंद लेने जा रही हूँ। यह एक अद्भुत अनुभव होगा। उसके पिता ने उसे आशीर्वाद दिया और कहा, बेटा, ध्यान रखना और वन के सभी नियमों का पालन करना। गुलाबी बैल ने प्रतिज्ञा की और वन में आगे बढ़ गई। वन में खेलते खेलते गुलाबी बैल ने अपने दोस्त सफेद बैल से मिलने की योजना बनाई। सफेद बैल गुलाबी को देखकर बहुत खुश हुआ और उसे गले लगा लिया। उन्होंने मिलकर खूब मस्ती की। वन में घूमते फिरते एक बार गुलाबी बैल को अचानक एक गहरे कुएँ के पास जाने की ख्याल आया। वह कुआँ के चारों ओर देखने लगी और अचानक कुआँ के अंदर गिर गई। उसने बाहर से तोड़ी खींची, लेकिन कुआँ बहुत गहरा था और उसे बाहर निकलने में गुलाबी बैल को मदद चाहिए थी। तब सफेद बैल को पता चला कि उसकी दोस्त गहरे कुएँ में फंस गई है। वह बिना सोचे समझे कुएँ के अंदर घुस गया। उसने गुलाबी बैल को कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हें बचाऊँगा। फिर सफेद बैल ने एक लंबी रस्सी को कुएँ के चारों ओर बांध लिया। उसने रस्सी के सहारे खुद को गहरे कुएँ से बाहर निकाल लिया। गुलाबी बैल बड़े से आभारी थी कि उसके दोस्त ने उसकी मदद की। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि विश्वास की महत्व है। अगर हम अपने दोस्तों पर विश्वास करते हैं और उनकी मदद के लिए तैयार होते हैं, तो हम हमेशा संगठित रहेंगे और कठिनाइयों को आसानी से पार कर सकेंगे। विश्वास और सहायता के बिना जीवन का सफर कठिन हो जाता है।
इसलिए हमें हमेशा अपने दोस्तों पर विश्वास रखना और उनकी मदद करना चाहिए।
Thank you for watching.